Welcome to chomalkirasoi। कैसे हो आप सब? आज आपके लिए बनाई है मैंने हरी मिर्च की सब्ज़ी। आपने हरी मिर्च का अचार और हरी मिर्च की चटनी बहुत खाए होंगे, लेकिन आज भूख बढ़ाने वाली हरी मिर्ची की सब्ज़ी आज मैं आपके सामने लेकर आई हूँ। मैंने यहाँ पे लिया है 100 ग्राम हरी मिर्च। इसके डंठल तोड़ते हुए हम इसको बड़े-बड़े साइज़ में कट कर लेंगे। ये सब्ज़ी इतनी पावरफुल है कि जो खाना देखकर मुंह बनाते हैं, खाना खाने का मन नहीं करते हैं, भूख नहीं लगती है, और जिनको खाना खाना बिल्कुल भी पसंद नहीं है वो भी इस सब्ज़ी को देख के आपसे मांग मांग कर खाएगा। डंठल अलग करते हुए यहाँ पे मैंने बड़े-बड़े पीसेस में हरी मिर्च को कट कर लिया है। सारी मिर्चों को मैंने पहले वॉश कर लिया है, सुखा लिया है। उसके बाद इनके डंठल अलग करते हुए हरी मिर्ची को कट कर लिया है। एक रोटी खाने के बजाय चार रोटी खाने वाला बंदा भी बार-बार आपसे मांग कर खाएगा। इसको बनाने के लिए मैंने यहाँ पे लिया है एक कढ़ाई। कढ़ाई को गरम कर लिया है। दो से चार चम्मच मैंने डाला है सरसों का तेल। उसके बाद इसमें डाला एक चम्मच जीरा, एक चम्मच, एक पिंच हींग डालेंगे। हींग डालना मैं पहले भूल गई थी। एक चम्मच डाला है मैंने इसमें राई। उसके बाद डालूंगी मैं इसमें एक चम्मच सौंफ। सौंफ से क्या होगा, स्वाद और खुशबू दोनों ही बढ़िया हो जाएंगे। इसके बाद इसमें कटी हुई हरी मिर्च डालने के साथ एक चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, नमक स्वाद अनुसार डालना है। मैंने सौ ग्राम ली थी इसलिए एक चम्मच डाल रही हूँ। आप ज़्यादा लेते हो तो अपने स्वाद अनुसार नमक को डालिए। अच्छे से मिक्स करते हुए इसको पाँच मिनट हम कुक करते हुए पकाएंगे। पाँच मिनट कुक करने के बाद हमारी मिर्ची रेडी हो चुकी है। चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कीजिएगा, साथ ही साथ बेल आइकन को भी दबाइएगा और लाइक करने में कंजूसी बिल्कुल मत करिएगा और कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा कि मेरी ये रेसिपी आपको कैसी लगी है। I hope आपको ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसको शेयर भी कीजिएगा। आप इसको बनाइए, खाइए और इन्जॉय कीजिए। बाय, टाटा, सी you soon.